हेलो फ्रेंड्स, sandhya ki cooking में आपका स्वागत है। देखिए, आज हम पालक मटर बनाने का बिल्कुल नई Recipe आपको शेयर करूँगी। इसे एक बार ज़रूर देखना। इस तरीके से आप बनाएँगी तो बच्चे बड़े सभी पसंद करेंगे। इसके लिए हमने लिया है एक कढ़ाई, उसमें हम डालेंगे अपनी कटी हुई पालक। इसको हम पहले से कट करके और धोकर रख लिया है। और आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं, आधी कप। या तो वैसे भी पा, पालक में बहुत पानी होता है, वो पानी बहुत छोड़ने लगती है उबालने पर। इसे बिना तेल का ही हम ऐसे ही कढ़ाई में डालकर इसे ढककर दो से तीन मिनट तक उबाल लेंगे ताकि ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। आप इसे ढककर ही उबालें। थोड़ा सा पहले हम इधर उधर उलट पलट लेंगे ताकि जल्दी से पालक जो है गल जाए। और आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा नमक भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा आधी चम्मच, ताकि पालक जो है और जल्दी से गल जाएगी नमक डालने से। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन प्रेस कर लेना। देखिए, इसे हमने ढक दिया है और उसको हम दूसरे तरफ रख दिए हैं कि वो धीरे धीरे स्टीम हो जाए। अब हम ले लेंगे एक कढ़ाई, उसमें हम डालेंगे तेल और तड़का के लिए हमने डाला है जीरा। आप जो चीज़ का तड़का लगाना चाहें आप लगा सकते हैं। और हम इसमें डालेंगे जीरा को हम चटक जाने देंगे। उसके बाद हम डालेंगे लहसुन और हरी मिर्च। जैसे कि हम पालक की सब्ज़ी बना रहे हैं तो उसमें हम लहसुन और हरी मिर्च, लहसुन को हम ज़्यादा मात्रा में थोड़ी डालेंगे क्योंकि पालक की सब्ज़ी में लहसुन का ही बहुत ख़ास टेस्ट होता है, इसलिए हम लहसुन थोड़ा ज़्यादा मात्रा में ले लिए हैं। और हरी मिर्च आप अपने तीखा के अनुसार ले लें। दोनों को हम पहले थोड़ा सा एक से दो मिनट तक भून लेंगे ताकि इसका कलर चेंज हो जाए। इसे थोड़ी देर तक भूनने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक कटी हुई प्याज। आप इसमें जैसे मसाले वाली सब्ज़ी बनाएं उसी तरीके से सारे तड़के और मसाले को यूज कर सकते हैं। इसी तरह से बिल्कुल अलग तरीका है बनाने का पालक। आप चाहें तो इसमें अपनी मनपसंद के अनुसार ग्रेवी भी रख सकते हैं। पालक तो आप बहुत बार बनाकर खाए होंगे, एक बार इस तरीके से बनाकर खाना बहुत ही पसंद आएगी। इसे तड़का भून जाने के बाद अब हम डालेंगे इसमें मटर। आप जितना मटर डालना चाहें उतना डालें। हमने लिया है एक कटोरी मटर और इसे भी हम एक से दो मिनट तक भून लेंगे।
ताकि मटर का जो है कलर ऐसे ही हरा का हरा ही रहे। मटर को थोड़ी सा भून लेने से इसका कलर जो है चेंज नहीं होता है सब्ज़ी में। देखिए बिल्कुल ये ग्रीन ग्रीन दिख रहा है। अब ये सब्ज़ी में भी इसका कलर जो है चेंज नहीं होगा। इसे भी हम दो से तीन मिनट भून लेने के बाद अब हम डालेंगे मसाले। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच गरम मसाला। और भी आपको जो मसाले पसंद हो वो आप डाल सकती हैं। थोड़ा सा पानी डालकर हम मसाले को दो तीन मिनट तक भूनेंगे। देखिए थोड़ा सा हमने मसाला के पकने इतना पानी डाला है ताकि मसाला जो है पहले पक जाए। और आप चाहें तो इसमें अपने मनपसंद के लिए टमाटर और बैगन भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने टमाटर बैगन नहीं डाला है। एक चम्मच हमने डाला है काश्मीरी लाल मिर्च। इसे आप टेस्ट के लिए और कलर के लिए ज़रूर डालें, हो तो डालें या स्किप कर दें, इससे कोई दिक्कत नहीं है। देखिए हमारा मसाला और मटर कितने अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें डालेंगे अपनी जो पालक हमने लिए रखा था उबलने के लिए, वो बिल्कुल उबल चुकी है और इसे पलछुले से हल्का हल्का मैक्स कर दें। फिर इसे आप मसाले में और मटर में डालकर अच्छे से मिक्स करें। कैसा लगा हमारा बनाने का तरीका कमेंट में ज़रूर बताएँ। देखिए मसाला हमारा पक चुका था और मटर भी और पालक भी हमारी पक चुकी है। बस थोड़ी सी ही पकना बाकी है। इसको अच्छे से पहले सभी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे। और पालक में भी हमने थोड़ा सा नमक डाला था, आधी चम्मच। अब सिर्फ हमें इसमें नमक डालना है। अब इसमें थोड़ा कम ही हम नमक डालेंगे क्योंकि पालक में पहले से हमने थोड़ा सा डाला है। आधी चम्मच इसमें भी डाल देंगे ताकि नमक सभी में बराबर हो जाए। देखिए नमक को भी अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसे ढक कर तीन से चार मिनट तक पकाएँगे। देखिए हमने ढक के अच्छे से पका लिया है। हमने बिल्कुल सूखा रखा है। आप चाहे तो इसे ग्रेवी वाली भी रख सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगी। वैसे भी हमने सूखा बनाया है क्योंकि सूखा ही लोग ज़्यादा पसंद करते हैं। आप अपने हिसाब से इसे सूखा और ग्रेवी रख सकते हैं। देखिए हमारी Recipe बनके हो गई तैयार। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।